नदी की कहानी नदी का पानी अपने संगीत से सुनील की दिल को छू लेता था। वह रोज सुबह उठकर नदी के किनारे बैठ जाता था। वहाँ पर बैठ कर उसे ऐसा लगता था कि नदी उससे बात कर रही है। सुनील ने खुशी से उचलते हुए कहा क्या मैं भी उसे देख सकता हूँ। नदी ने हां कहते हुए कहा हां पर उसके लिए तुम्हें एक सवाल का जवाब देना होगा। सुनील ने उतसाहित होकर पूछा कौन सा सवाल। नदी ने कहा तुम्हें वह बताना होगा कि तुम् अंदर रिष्टा होता है। नदी ने सुनील के उत्तर को सुनकर जादूई घाट दिखाने का वादा किया। वो दिन आया, सूरज ने अपनी किरणों को नदी के पानी पर गिराया। सुनील ने उत्साहित होकर देखा, और जब वह नदी की ओर देखा, तो वहाँ पर एक चम तुमने प्यार की महत्व पूर्णता को समझा है और अब तुम इस जादू को अपने दिल में भी देख सकते हो। सुनील का दिल खुशी से भरा हुआ था। नदी की यह कहानी सुनील के दिल में हमेशा के लिए बस गई। वह हमेशा नदी के किनारे जाता और नदी की सुन नदी की कहानी में रोमान्चक तत्वों को महसूस किया।